Hello students, SN professional classes से मैं hemant gupta आज आपके लिए लेके आया हूँ। बेटा जो हम पेपर कर रहे थे प्रिंसिपल ऑफ marketing का 2019 का ccs यूनिवर्सिटी में जो एग्जाम आया था उसका नेक्स्ट पार्ट। तो चलिए देखते हैं कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे। तो स्टूडेंट्स क्वेश्चन है the word marketing mix for the first time was used. Marketing mix शब्द को पहली बार किसने यूज किया था, किसने प्रयोग किया था? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है बेटा नील एच बोर्डन ने। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following factors does not affect the marketing mix. क्या कह रहा है कि निम्न में से कौन सा तत्व marketing मिश्रण को, विपणन मिश्रण को प्रभावित नहीं करता? तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट, उत्पादन की लागत marketing मिक्स को प्रभावित नहीं करती। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा which is not the element of marketing mix. हमारे को पूछा है कि कौन सा विपणन मिश्रण का तत्व नहीं है। तो ध्यान रखेंगे बेटा सेल्स प्रमोशन, डिस्ट्रीब्यूशन और एडवर्टीजमेंट ये सेल्स प्रमोशन के तत्व हैं, लेकिन पर्सनल सेलिंग marketing मिक्स का पार्ट नहीं है, marketing मिक्स का कोई एलिमेंट नहीं है व्यक्तिगत विक्रय। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has explained four P of marketing. तो स्टूडेंट्स बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके सिलेबस में और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है फोर पी कौन से हैं, या इस प्रकार दे देगा कि निम्न में से कौन सा फोर पी का पार्ट नहीं है, या तीन अन्य पार्ट दिए होंगे कौन सा फोर पी का पार्ट है, तो उसको भी जानेंगे। लेकिन सबसे पहले मेन क्वेश्चन, मेन क्वेश्चन पूछ रहा है कि जो who has explain four P of marketing, marketing के चार पी, फोर पी किसने दिए? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो मैकार्थी ने दिए थे। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। अब बेटा फोर पी भी आपको मालूम होने चाहिए। तो फोर पी में कौन-कौन से पी शामिल हैं, तो ध्यान रखेंगे प्रोडक्ट, प्राइस, प्लेस और प्रमोशन। ध्यान रखेंगे, इसको ऐसे याद कर लेंगे बेटा। प्रोडक्ट का क्या होगा, किसी ना किसी, किसी भी प्रोडक्ट का कुछ ना कुछ प्राइस होगा और प्लेस के अकॉर्डिंग जो है प्रमोशन करेंगे। तो क्या होगा, प्रोडक्ट, प्राइस, प्लेस और प्रमोशन। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है the social aspect comes under the marketing is adulteration, pollution, A और B both, none of the above. तो क्या कह रहा है क्वेश्चन, कह रहा है कि विपणन के सामाजिक पहलू में आता है मिलावट, प्रदूषण, ए और बी दोनों या कोई नहीं। तो स्टूडेंट ध्यान रखेंगे इसका जो क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है वो है ए और बी दोनों। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा Economic environment is concern with external environment, internal environment, moral environment या ऑल द अबव। तो क्या कह रहा है क्वेश्चन, कह रहा है कि आर्थिक वातावरण का संबंध किससे है? तो ध्यान रखेंगे आर्थिक वातावरण का जो संबंध होता है वो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट, बाह्य वातावरण से होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in environment only one thing is fixed and that is change, who said. बड़ी इंपॉर्टेंट परिभाषा है, कई बार एग्जामिनेशन में पूछी गई, कई कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछी गई है, तो इसको अच्छे से तैयार कर लेंगे। क्या कह रहा है कि पर्यावरण में एक ही चीज स्थायी है और वह है परिवर्तन। ये किसने कहा है? तो ध्यान रखेंगे ये एल्विन टॉफलर ने कहा है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is factor of micro environment. हमारे को कह रहा है कि निम्न में से कौन से सूक्ष्म वातावरण के अंग हैं? तो ऑप्शन दिए गए हैं कंपिटिटर्स, सोशल ग्रुप्स, कस्टमर्स या एंड ऑल द अबव। तो ध्यान रखेंगे सूक्ष्म वातावरण के अंग में प्रतियोगी, जनसमूह और ग्राहक ये सभी शामिल होते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, which is not concern with the demographic environment. हमारे से पूछ रहा है बेटा कि जननांकिकी वातावरण का तत्व कौन सा नहीं है, निम्न में से कौन सा जननांकिकी वातावरण का तत्व नहीं है। ऑप्शन दिए गए हैं बेटा इसके अंदर religion and caste, density of population, size of population या एज ग्रुप। तो ध्यान रखेंगे density of population is not concern with the demographic environment. Option number D इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन दोबारा रिपीट कर दे रहे हैं। क्वेश्चन था हमारा कि निम्न में से कौन सा जननांकिकी वातावरण का तत्व नहीं है? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है जनसंख्या का घनत्व। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे, the tendency of Indian buyer is, भारतीय क्रेता की प्रकृति किस प्रकार की है? To complaint, to bargain, to purchase cheap और ऑल ऑफ द अबव। तो भारतीय क्रेता की जो प्रवृत्ति है वो शिकायत करना भी है, सौदेबाजी करना भी है और सस्ता खरीदने की भी कोशिश करता है, अर्थात ऑल द अबव इसका करेक्ट आंसर है ये सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, which is psychological factor of influence the consumers behaviour. क्या कह रहा है कि कौन सा उपभोक्ता व्यवहार को प्रभावित करने वाला मनोवैज्ञानिक घटक है? तो ध्यान रखेंगे मनोवैज्ञानिक घटक बेसिक नीड्स को बोलते हैं, मूलभूत आवश्यकताओं को। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Life style of a consumers decides his buying behaviour to a large extent, this statement is. क्या कह रहा है कि एक उपभोक्ता का जीवन स्तर एक बड़ी सीमा तक उसके क्रय व्यवहार को प्रभावित करता है। यह कथन कैसा है? सत्य है, असत्य है, अस्पष्ट है या उपरोक्त सभी? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है बेटा सत्य, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर। क्वेश्चन है आपका, heart dominates over head and mind dash buying motive. क्या कह रहा है कि क्रय प्रेरणाओं की स्थिति में हृदय, मन और मस्तिष्क पर अपना प्रभुत्व बनाए रखता है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है भावनात्मक, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा उपभोक्ता व्यवहार को प्रभावित करने वाला घटक है? हमारे को बताना है कौन सा घटक है जो उपभोक्ता के व्यवहार को प्रभावित करता है। तो वो आर्थिक घटक भी है, सांस्कृतिक घटक भी है और मनोवैज्ञानिक घटक भी है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए आई ओ जीवन शैली में विभक्तिकरण, सामाजिक समस्याएं, राजनैतिक शिक्षा तथा संस्कृति है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है बेटा विचार, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। आपको ए आई ओ की फुल फॉर्म भी मालूम होनी चाहिए, क्योंकि आपसे फुल फॉर्म के बारे में भी पूछ सकता है या ऐसे भी पूछ सकता है कि ए आई ओ में ए का क्या मतलब है, ओ का क्या मतलब है, या ए या आई का क्या मतलब है, इस प्रकार कुछ भी दे सकता है। तो बेटा फुल फॉर्म मालूम होगी तो उसमें किसी भी लेटर के बारे में पूछ ले, आप उसका तुरंत जवाब दे दोगे। तो ए आई ओ का मतलब है बेटा ध्यान रखेंगे एक्टिविटीज, इंटरेस्ट एंड ओपिनियन। क्या है? एक्टिविटी, इंटरेस्ट एंड ओपिनियन, अच्छे से ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भावनात्मक प्रेरणाएं होती हैं। भावनात्मक प्रेरणा किस प्रकार की होती है? आंतरिक प्रेरणाएं या बाह्य प्रेरणाएं या ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान रखेंगे जो भावनाएं, जो हमारी भावनाएं होती हैं वो कहाँ से होती हैं? वो हमारी आंतरिक प्रेरणाएं होती हैं। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाजार विभक्तिकरण है। बाजार विभक्तिकरण है, तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है ग्राहक केंद्रित होता है। बाजार विभक्तिकरण, मार्केट सेगमेंटेशन जो है वो आपका कस्टमर ओरिएंटेड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, बाजार विभक्तिकरण क्या है? तो ये ऑप्शन दिए गए, मूल्यों को नियंत्रित करता है, विक्रय संवर्धन में सहायक है, प्रतियोगिता कम करता है या किस्म में सुधार करता है। तो बेटा बाजार विभक्तिकरण विक्रय में संवर्ध, विक्रय संवर्धन में सहायक है, सेल्स बढ़ाने में सहायक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कौन बाजार विभक्तिकरण का मनोवैज्ञानिक आधार है? बाजार विभक्तिकरण का मनोवैज्ञानिक आधार जीवन शैली है, लाइफ स्टाइल है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाजार विभक्तिकरण किसके हित में है? तो जो बेटा बाजार विभक्तिकरण है वो व्यापारियों के, उपभोक्ताओं के और उत्पादक के सभी के हित में होता है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाजारों का वर्गीकरण ग्राहकों की विशेषताओं के आधार पर विभिन्न तरीके से किया जा सकता है। बाजार विभक्तिकरण के संबंध में ये किसने कहा है? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है बेटा R S Dabur, option number A इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाजार एकीकरण किस परिस्थिति में लाभदायक है? तो ध्यान रखेंगे बेटा, बाजार एकीकरण आवश्यक उत्पाद में लाभदायक है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एच यू एल यानी कि हिंदुस्तान यूनिलीवर कंपनी जो कई प्रकार के साबुन बेचती है तथा उनमें से प्रत्येक का अपना एक बाजार है, यह किसका उदाहरण है, किस प्रकार की मार्केट का उदाहरण है? तो ध्यान रखेंगे ये विभेदीकृत विपणन है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बाजार विखंडन विपणन की नई अवधारणा के साथ किस वर्ष में आया था? Market segmentation appeared with the new concept of marketing in which year? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है 1940। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, विभेदी सॉरी भेदित विपणन रीति का लाभ नहीं है, which is not an advantage of differentiated marketing strategy. तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है बेटा लागतों में मितव्ययिता। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियन पेंट्स का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? 2019 के जब एग्जामिनेशन पूछा गया था तो उस समय एशियन पेंट का ब्रांड एम्बेसडर रणबीर कपूर थे। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, रिलायंस जियो का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? रिलायंस जियो का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है शाहरुख खान। तो ये थे हमारे महत्वपूर्ण क्वेश्चन। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। और साथ ही साथ स्टूडेंट्स अन्य महत्वपूर्ण वीडियो जैसे कि 2018 का पेपर, 2020 का पेपर, वो हम ऑलरेडी अपने चैनल पर अपलोड कर चुके हैं। और यदि आप दूसरे सब्जेक्ट की भी प्ले को भी तैयार कर रहे हैं तो उनको भी प्ले लिस्ट में चेक कर सकते हैं। और साथ ही साथ इस वीडियो को अपने अन्य मित्रों के साथ शेयर करना ना भूलेगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Best of luck for your examination. Bye bye students.